जम्मू कश्मीर में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बन रही है और अब कहा यह जा रहा है कि सीएम होंगे Omar Abdullah. तो Omar Abdullah कौन है और कितने धनवान हैं कश्मीर के नए सीएम, ये अब आपको बताते हैं। जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन की जीत अब करीब करीब तय है। दोपहर एक बजे तक वोट काउंटिंग बता रही है कि ये गठबंधन सरकार बनाने से कहीं ज्यादा सीटों पर निर्णायक बढ़त ले चुके हैं। पूरी उम्मीद है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के Omar Abdullah नौ साल बाद फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे। तो क्या आपको मालूम है कि उनकी नेटवर्थ कितनी है, कितना धन उनके पास है और कितने मकान उनके नाम पर हैं? सियासत के अलावा उनके कौन से बिजनेस हैं? Omar Abdullah आखिरी बार 2009 से 2015 तक राज्य के मुख्यमंत्री थे। उन्होंने दो सीटें गांदरबल और बदगाम से विधानसभा चुनाव लड़ा। चुनाव लड़ने के दौरान उन्होंने जो एफिडेविट यानी हलफनामा दाखिल किया, उसके अनुसार उनकी नेटवर्थ कश्मीर के तमाम सियासती नेताओं से बहुत कम है। ना तो उनके पास अपने नाम का कोई मकान है, ना कार है और ना ही वो कोई बिजनेस चलाते हैं। केवल पचानवे हजार रुपए नकद, ये उन्होंने अपने एफिडेविट में उस दौरान लिखा था। ऐसे में उनका खर्च कैसे चलता है ये हम आपको आगे बताएंगे और पैसा भी उनके पास कितना नकद है, कितना बैंक में, ये भी हम जानेंगे। चुनाव लड़ने के लिए जरूरी हलफनामे में उन्होंने लिखा है कि उनके पास कुल चौवन लाख पैंतालीस हजार रुपए की संपत्ति है, लेकिन नकद धनराशि केवल पचानवे हजार रुपए ही है। बाकी धन उन्होंने अलग अलग बैंकों में फिक्स के तौर पर जमा कर रखा है। कोई भी मकान या दुकान Omar Abdullah ने हलफनामे में इसका कोई जिक्र नहीं किया और साफ लिखा कि उनके पास कोई मकान नहीं है, ना ही कोई कृषि योग्य भूमि या फिर कोई कमर्शियल बिल्डिंग उनके पास है। तो सवाल यह है कि उनके पास पैसा आखिर आता कहाँ से है? और उनका कहना है कि उनकी आमदनी का मुख्य स्रोत विधायक और सांसद के तौर पर उनकी पेंशन है, जो सालाना सात लाख बानवे हजार रुपए और उन्नीस लाख उनहत्तर हजार रुपए है। तो जानिए उनकी तुलना में कश्मीर के दूसरे नेताओं के पास कितना धन यहाँ पर जमा है। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन सज्जाद लोन के पास 19 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है। उनकी आमदनी काफी ज्यादा है, वो सालाना बयासी लाख रुपए कमाते हैं। अल्ताफ बुखारी, इस चुनाव में अल्ताफ बुखारी सबसे धनी विधानसभा उम्मीदवार थे और उनकी पार्टी का नाम अपनी पार्टी है। उन्होंने हलफनामे में अपनी संपत्ति एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए कीमत दिखाई। इंग्लैंड में पैदा हुए Omar Abdullah की उम्र इस समय चौवन साल है। उनका जन्म इंग्लैंड के रॉचफोर्ड में हुआ था। वो जम्मू कश्मीर के जाने माने अब्दुल्ला सियासी परिवार से ताल्लुक रखते हैं। उनके दादा शेख अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री थे। उनके पिता farooq abdullah भी राज्य के मुख्यमंत्री रहने के अलावा केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। स्कॉटलैंड से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ग्रेजुएशन की पढ़ाई उन्होंने की हुई है और श्रीनगर, मुंबई और स्कॉटलैंड में उनकी ये पूरी पढ़ाइयाँ हुई हैं। उनने स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ स्ट्रैथक्लाइड से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ग्रेजुएशन किया। इससे पहले वो कॉमर्स में भी बैचलर डिग्री हासिल कर चुके थे।
मात्र 28 साल की उम्र में सांसद बन गए। उनकी सियासी पारी उन्नीस सौ अट्ठानवे में लोकसभा चुनाव के साथ शुरू हुई। तब वो केवल 28 साल की उम्र में लोकसभा सदस्य बने और उन्होंने कॉमर्स और इंडस्ट्री राज्य मंत्री के तौर पर अटल बिहारी वाजपेयी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार में काम किया। 2002 में वो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जम्मू कश्मीर इकाई के अध्यक्ष बने और इसके बाद वो 2009 से 2015 तक राज्य के मुख्यमंत्री रहे। वो राज्य के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री थे। तो ये आपने समझा कि आखिर कौन थे, कौन हैं जो अब बनने वाले हैं नए नवेले सीएम जम्मू कश्मीर के Omar Abdullah. उनकी डिटेल्स हमने आपको बताई और ये जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन के जरिए अपना फीडबैक हम तक जरूर पहुंचाएं।